हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है zero point zero nine five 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 divided by two point seven three, point zero nine five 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 divided by two point seven three. यहाँ से हम जब पॉइंट हटाएंगे तो कितने भाई वन तो हम लगा ही सकते हैं। जब भी हम पॉइंट हटाते हैं वन तो हम लगा सकते हैं कहीं किसी के नीचे भी, इससे कोई हमें डिफरेंस नहीं होता। लेकिन उसके बाद देखो कितने डिजिट है पॉइंट के बाद, one two three four five, तो five zero, one two three four five. ये फाइव जीरो कहाँ से आए भाई? पॉइंट के बाद जितनी डिजिट हो उतने जीरो नीचे होते हैं। वन तो हम अपनी तरफ से लगा सकते हैं। ऐसे यहाँ भी कर देंगे भाई, इसको हटाएंगे तो वन तो हम लगा ही सकते हैं अपॉन में, लेकिन उसके बाद जितनी डिजिट होंगे वन टू तो वन टू। अब हमारा ये फ्रैक्शन में आ गया। जब भी हमारा फ्रैक्शन के बीच में हमारा क्या आता है डिवाइड होता है तो उसको हम मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर सकते हैं। Nine five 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 upon कितना है वन टू, कितने फाइव जीरो वन लाख है, one two three four, one two three four five, one two three four five. अब इसको जब मल्टीप्लाई में करेंगे तो ये हंड्रेड ऊपर चला जाएगा, ये न्यूमिनेटर बन जाता है, ये डिनोमिनेटर में रेसिप्रोकल हो जाता। Two seventy three, one two one two, ये जीरो कट गए। अब हमारा nine five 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 upon कितना टू सेवेंटी थ्री इंटू ये वाला वन थाउजेंड। ओके, अब इसको देखो सेवन थ्री टेन और ट्वेल्व, ये तो थ्री से चला जाए क्योंकि इन डिजिट, डिजिट का सम कितना आ रहा है ट्वेल्व आ रहा, तो ये तो थ्री से जा रहा है, यहाँ भी जा रहा five five ten fifteen, fifteen four twenty four, three से जा रहा। देखो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, टू बच रहा ट्वेंटी फाइव हो रहा, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, वन यहाँ जा रहा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यहाँ भी थ्री से थ्री नाइन जा और थ्री वन जा थ्री। अगेन देखो नाइन्टी वन, अब हमारा क्या आ रहा है नाइन्टी वन, क्या ये नाइन्टी वन से डिवाइड हो रहा पूरा थ्री वन एट फाइव। अब हम देखेंगे नाइन्टी वन इंटू अगर फाइव टाइम देंगे फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर्टी फाइव बड़ा हो जाएगा, फोर टाइम जाएंगे फोर वन जा फोर, थर्टी सिक्स बड़ा हो जाएगा, ninety one into three, three one जा थ्री, ट्वेंटी सेवन। अगर हम इसको कितने टाइम थ्री टाइम जा रहे हैं टू सेवन थ्री आ रहा, एट में थ्री गए कितना बचेगा फाइव। ओके, इलेवन में से सेवन गया कितना बचेगा फोर और ये फाइव। ठीक है, तो अगर हम इसको आप फाइव टाइम देंगे ninety one into five, five और फोर्टी फाइव, पूरा पूरा नाइन टाइम जा रहा फोर फाइव फाइव, तो यहाँ पे हमारा कितना पूरा कट रहा है किससे थर्टी नाइन से। अब देखो हमारा बच रहा थर्टी नाइन अपॉन कितना वन थाउजेंड। अब देखो भाई कितने जीरो है वन टू थ्री, अब मुझे डिजिट गिननी, यहाँ कितने डिजिट है वन टू, भाई यहाँ तो थ्री जीरो है और डिजिट टू है, तो एक जीरो लगाएंगे और यहाँ पे पॉइंट लगाएंगे। देखो जैसे हम दे रखते हैं, जैसे हम पॉइंट हटा रहे थे, जितने डिजिट थे उतने जीरो लग रहे, अब जितने जीरो उतने डिजिट के आगे पॉइंट लगेंगे, लेकिन यहाँ थ्री जीरो थे और यहाँ डिजिट कितनी थी टू, तो एक जीरो हमने लगा दिया, थ्री डिजिट बना दिया, पॉइंट यहाँ लगा दिया, ये हमारा आंसर हो गया। ओके।